हेलो दोस्तों, vblogseducation में आपका स्वागत है। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं आपके लिए research methodology से जुड़ी हुई सीरीज़ लाऊंगा, जिसमें आपका पूरा research methodology के कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जाएगा, ताकि आने वाला जो UGC NET का पेपर है उसमें जो दोनों पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू, उसमें research methodology के जितने भी क्वेश्चन हो उनको आप सॉल्व कर सकें। तो research methodology काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है क्योंकि ये दोनों पेपर में आता है। अगर आप Library science के स्टूडेंट हैं तो आपके दोनों पेपर में ये सब्जेक्ट पूछा जाता है। तो पेपर वन में भी research methodology के क्वेश्चन होते हैं, पेपर सेकंड में भी research methodology के क्वेश्चन होते हैं। तो इस वीडियो में मैं ये क्लियर करूँगा कि रिसर्च की मीनिंग क्या होती है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं और कितने टाइप्स की रिसर्च होती है। तो ये लेक्चर वन है और आगे आने वाले टाइम में और भी लेक्चर इसके आते रहेंगे। तो वीडियो थोड़ी लंबी होगी क्योंकि research methodology एक समझने वाला सब्जेक्ट है, तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको काफ़ी इजी वे में एग्जाम्पल के थ्रू समझा सकूँ। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं रिसर्च की मीनिंग क्या होती है। तो जैसा कि लिखा हुआ है, रिसर्च जो होता है वो दो वर्ड से मिलके बना होता है, री एंड सर्च। तो यहाँ पे री मीन्स क्या होता है, अगेन एंड अगेन, यानी कि बार बार। और सर्च मीन्स क्या होता है, टू फाइंड आउट समथिंग, यानी कुछ खोजना। तो यहाँ पर रिसर्च का मतलब है कि किसी एग्जिस्टिंग नॉलेज या फिनोमिना को बार बार खोजना या उस पर काम करना, ताकि हम उस एग्जिस्टिंग नॉलेज में कुछ नया जोड़ सकें, कुछ उसमें नया डेवलप कर सकें। एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं कि जैसे कंप्यूटर, सबसे पहले जो पुराने समय में कंप्यूटर आते थे बहुत ही बड़े आकार के आते थे, जहाँ पे हम वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग करते थे। फिर धीरे धीरे टेक्नोलॉजी डेवलप होती गई, नई नई रिसर्च होती गई उस पर, तो कंप्यूटर का आकार छोटा होने लगा और अब माइक्रो प्रोसेसर और आईसी चिप कंप्यूटर में यूज़ होने लगी। तो यहाँ पे इसके थ्रू हम समझ सकते हैं यहाँ पे कि रिसर्चर एक होता है, वो पहले एक फिनोमेना को ऑब्जर्व करता है, उसके बाद उसको बार बार ऑब्जर्व करता है, देन उसके बाद उससे रिलेटेड वो डाटा कलेक्ट करता है। फिर डाटा कलेक्ट करने के बाद उसके डाटा की एनालिसिस करता है। तो एनालिसिस करने के बाद वो किसी कंक्लूजन पे पहुंचता है, जो एक रिसर्च बनती है। आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि रिसर्च की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। तो यहाँ पे आप नोट्स भी बना सकते हैं और मैं इस पीडीएफ को भी Telegram पे डाल दूंगा, आप वहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं।
या आपकी यूजीसी के अलावा अगर आप किसी एग्ज़ाम और में बैठना चाहते हैं या आप किसी क्लास का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, अपने सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। तो आप ध्यान से पढ़िएगा इसे। तो यहाँ पे सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, यह है ऑब्जेक्टिविटी। तो ऑब्जेक्टिविटी मतलब क्या होती है? ऑब्जेक्टिविटी में आता है कि जो आपकी रिसर्च होनी चाहिए ना, वो अनबायस्ड होनी चाहिए और लॉजिकल होनी चाहिए। तो आप किससे समझते हैं कि अनबायस्ड का मतलब है कि किसी एक पक्ष को सपोर्ट करने वाली नहीं होनी चाहिए। जैसे कि आप एक रिसर्चर हैं, तो मान लीजिए कोई आप बहुत ही धार्मिक हैं, तो आप समझते हैं कि आपकी धर्म में बहुत ज़्यादा आस्था है, पर आप कोई रिसर्च कर रहे हैं जहाँ पे आपको कुछ विपरीत उसमें दिख रहा है, धर्म से विपरीत जा रही है वो रिसर्च, पर आप जुड़े हुए हैं धर्म से, तो आप उस रिसर्च को अनबायस्ड नहीं कर सकते। एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं, जैसे कि आपका कोई दोस्त है जो चोरी के इल्ज़ाम में पकड़ा गया, तो आपको लगता है कि वो चोरी नहीं किया उसने, पर उसने चोरी की है, पर अभी तक ये प्रूफ नहीं हुआ है, पर आप उसको रिसर्च करेंगे, आप उसको रिसर्च करेंगे कि इसने चोरी की है या नहीं, पर आप उसको एक दोस्त मान के करेंगे तो आपका झुकाव अपने दोस्त की तरफ होगा, तो आपकी रिसर्च वो अनबायस्ड नहीं होगी, वो बायस्ड हो जाएगी, मतलब एक पक्ष की ओर ज़्यादा झुकाव उसका होगा। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि आपकी जो रिसर्च होती है वो उसका किसी भी पक्ष की तरफ झुकाव नहीं होना चाहिए, वो निष्पक्ष होनी चाहिए, यानी वो सभी के लिए यूज होने वाली होनी चाहिए। अगली कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं, एक्यूरेसी। तो यहाँ पे एक्यूरेसी का मीन्स है कि जो आपके टूल्स, प्रोसीजर जो होता है, सैंपल जो होते हैं, वो एक्यूरेट होना चाहिए, उसमें कोई भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर सैंपल आपका गड़बड़ है, डाटा आपका गड़बड़ है, तो आपकी रिसर्च गड़बड़ हो ही सकती है, यानी आपकी रिसर्च पे उसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। देन नेक्स्ट है एम्पेरिकल। तो एम्पेरिकल मतलब होता है कि आपकी रिसर्च है वो ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट पे बेस्ड होनी चाहिए। तो इसका मतलब क्या है, जैसे कि मान लीजिए कल कोई कह दे कि बाइक पानी से चलती है, तो आप उसको कैसे मानेंगे? आप नहीं मान सकते, क्योंकि उस पर कोई एक्सपेरिमेंट तो हुआ नहीं। तो एक्सपेरिमेंट क्या करता है, उसे प्रूव करता है। अगर उस पर एक्सपेरिमेंट नहीं हुआ है तो वो प्रूव नहीं है, उसको ऑब्जर्व भी आपने नहीं किया है। आप कभी पानी से चली मोटरसाइकिल चला के खुद देखिए, तब आप ऑब्जर्व करेंगे, या उस पर एक्सपेरिमेंट हुआ होगा तभी तो आप उसको मानेंगे कि उस पर एक्सपेरिमेंट हुआ है तो ये एक सही चीज़ है। तो यहाँ पे बोला गया है कि आपकी रिसर्च भी एक एम्पेरिकल होनी चाहिए, यानी उस पर ऑब्जर्वेशन भी हुआ होना चाहिए, एक्सपेरिमेंट भी हुआ होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आगे है सिस्टमेटिक। तो सिस्टमेटिक का मतलब है follow order and sequence of process. तो यहाँ पे बोला कि एक जब हम साइंस पढ़ते हैं तो साइंस में कहा जाता है कि ये सिस्टमेटिक होती है। तो यहाँ पे ये भी कहा गया कि रिसर्च जो होती है वो एक सिस्टमेटिक होती है, यानी एक ऑर्डर में चलती है, उसको एक ऑर्डर फॉलो किया जाता है कि ये स्टेप हमको फॉलो करने ही करने हैं। तो अगर वो स्टेप आप फॉलो नहीं करते हैं तो आपकी रिसर्च सही नहीं हो सकती। तो यहाँ पे बोला गया कि आपकी रिसर्च सिस्टमेटिक होनी चाहिए, यानी कि वो एक प्रोसेस जो होती है उसको फॉलो करनी चाहिए। तो मैं आपको ये ऑर्डर अगली वीडियो में बताऊंगा जहाँ पे मैं आपको रिसर्च डिज़ाइन पढ़ाऊँगा। अगला है रिलायबिलिटी। तो रिलायबिलिटी का मीन्स है कि वो कितना कंसिस्टेंट है आपकी रिसर्च। तो इसको एक एग्जांपल के थ्रू मैं बता देता हूँ कि जैसे थर्मामीटर, थर्मामीटर रिलायबल है या नहीं, इसके जांच कैसे करते हैं। जैसे कि आपने थर्मामीटर से टेम्परेचर नापा तो आपका टेम्परेचर आ गया टेन डिग्री सेल्सियस। आपने दोबारा उसी टेम्परेचर को दोबारा उसी थर्मामीटर से नापा तो आ गया फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस। फिर आपने नापा तो कुछ अलग आया। तो अगर हर बार एक ही चीज़ के लिए अलग अलग टेम्परेचर आ रहा है तो मतलब कि वो टेम्परेचर रिलायबल नहीं है, यानी वो थर्मामीटर रिलायबल नहीं है, क्योंकि आपको वो एक्यूरेट रिजल्ट नहीं दे रहा है, हमेशा बदल रहा है रिजल्ट, यानी उसकी जो रिजल्ट है वो कंसिस्टेंट नहीं है। तो यहाँ पे वो उसमें कोई रिलायबिलिटी नहीं है। मैं आपको रिलायबिलिटी और भी ईजी तरीके से पढ़ाऊँगा, जो आगे काफ़ी डिटेल में पढ़ाऊँगा आगे जाके। तो अभी आपको केवल ऊपर ऊपर से समझ लेना है सिर्फ कॉन्सेप्ट क्या है इसका। तो यहाँ पे अगला है वैलिडिटी। तो वैलिडिटी का भी आप यही एग्जाम्पल ले सकते हैं थर्मामीटर। जैसे आपको टेम्परेचर नापना है तो आप थर्मामीटर यूज करेंगे, आप किलोग्राम का बाट तो नहीं यूज करेंगे। तो यहाँ पे थर्मामीटर एक वैलिड इक्विपमेंट है, यानी इंस्ट्रूमेंट है या टूल कह सकते हैं आप उसे, जो टेम्परेचर को नापने के काम आता है। तो यहाँ पे उसकी वैलिडिटी हो गई। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि रिसर्च जो आपकी होनी चाहिए वो वैलिड होनी चाहिए, यानी उसके प्रोसीजर और टूल ना इस एकदम एक्यूरेट होनी चाहिए। अगली है जनरलाइजेशन, यानी आपकी जो रिसर्च होनी चाहिए ना वो लार्जर पॉपुलेशन पे काम करनी चाहिए। एक एग्जांपल के तौर पे दे सकते हैं, जैसे कोरोना की वैक्सीन। कोरोना की वैक्सीन के लिए हम सैंपल के तौर पे कुछ लोगों को लेते हैं कि हमको इन पे एक्सपेरिमेंट करना है, पर उस एक्सपेरिमेंट में हम जिन लोगों पे प्रयोग करते हैं वो तो कम लोग होते हैं, पर हमको तो कोरोना वैक्सीन सबके लिए बनानी ना, लार्जर पॉपुलेशन के लिए बनानी है। तो अगर हम कोरोना की वैक्सीन बनाई और वो सिर्फ तीन चार लोगों पे ही असर कर रही है तो उस रिसर्च का कोई मतलब नहीं। तो यहाँ पे उसका जनरलाइजेशन नहीं हुआ है। अगर कोरोना वैक्सीन आपने बनाई है वो लार्जर पॉपुलेशन पे असर कर रही है तो वो जनरलाइज है। तो यहाँ पे ये बोला गया कि आपकी जो भी रिसर्च होती है वो सबके लिए यानी लार्जर पॉपुलेशन पे काम करनी चाहिए।
तो आगे बढ़ते हैं, आगे है types of research. Types of research में हम देखेंगे तीन तरह से इसको बांटा है कि बेसिस ऑन एप्लीकेशन और basis on objectives and basis on inquiry mode. तो एप्लीकेशन पे बेस्ड जो होती हैं उसमें होती हैं दो तरह की, pure research and applied research. और ऑब्जेक्टिव्स पे बेस्ड होती हैं descriptive research, exploratory research, correlational research, explanatory research. Then inquiry mode, inquiry mode पे कौन सी होती है? Qualitative research and quantitative research. तो इनको ये डिटेल में हम देखते हैं, इन पे काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं तो इनको हम डिटेल में एक बार देखते हैं। तो पहला है pure research. तो pure research को हम फंडामेंटल रिसर्च भी कहते हैं या इसको बेसिक रिसर्च भी कहते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये रिसर्च जो होती है, जो pure research होती है, ये किसी नए प्रोडक्ट को बनाने के लिए यूज नहीं होती है। ये एक थ्योरी या लॉ या प्रिंसिपल्स बनाए जाते हैं, तो वो pure research के थ्रू बनाए जाते हैं। तो यहाँ पे प्रिंसिपल्स, लॉज और थ्योरी की बात होती है कि उसको बनाया गया है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हम देखते हैं न्यूटन्स लॉ। न्यूटन ने ग्रेविटी का कोई एक लॉ बनाया या न्यूटन ने गति के जो नियम बनाए, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, तो वहाँ पे कुछ उसने कुछ प्रोडक्ट नहीं बनाया, उसने एक थ्योरी बनाई। तो वो थ्योरी क्या होती है, जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है ना उसको एक्सपेंड करती है, मतलब उसको बढ़ाती है। तो यहाँ पे जो यूनिवर्स में जो नॉलेज है उसको बढ़ाने के काम आती है ये रिसर्च, pure research. ये बेसिक रिसर्च होती है। पर बेसिक रिसर्च का एक मेन पर्पज़ ये है कि बेसिक रिसर्च का यूज हम आगे जो रिसर्चेज होती हैं उनमें करते हैं। जैसे कि अगर आप रॉकेट साइंस में कोई रिसर्च कर रहे हैं, जैसे कि आपको पहले रिसर्च करनी होती थी कि हम रॉकेट को अंतरिक्ष में हमको भेजना है, तो अगर हमने लॉ ऑफ ग्रेविटी नहीं पढ़ा या प्रिंसिपल ऑफ ग्रेविटी नहीं पढ़ा तो हम रॉकेट पे कोई रिसर्च कर ही नहीं सकते, क्योंकि ग्रेविटी का तो रूल ये है कि जो चीज़ ऊपर जाती है वो नीचे आती है, तो रॉकेट तो ऊपर जाएगा वो नीचे भी आएगा। तो अगर जिस रिसर्चर को रॉकेट पे प्रयोग करना था, रॉकेट साइंस पे प्रयोग करना था, उसने सबसे पहले ग्रेविटी पढ़ा होगा, यानी उसने pure research यानी इस थ्योरी को पहले पढ़ा होगा। उसका यूज करके उसने रॉकेट को ऐसे बनाया कि उसको किस गति से भेजा जाए कि वो यहाँ के ग्रेविटी फोर्स से बाहर निकल जाए। तो यहाँ पे pure research आप समझ गए होंगे। pure research क्या होती है कि वो एक थ्योरी और लॉज और प्रिंसिपल को फॉर्मुलेट करती है ताकि वो आगे आने वाले साइंटिस्ट को यूज़ में आए और जो नॉलेज होती है यूनिवर्स की उसको एक्सपेंड करे यानी बढ़ाती जाए। अगला है applied research. तो applied research में क्या होगा, applied research में क्या होता है कि कोई इमीडिएट प्रॉब्लम होती है कोई सोसाइटी में या कोई ऑर्गेनाइजेशन में, कोई कंपनी में इमीडिएट प्रॉब्लम होती है तो उसको सॉल्व करने के लिए यूज की जाती है। तो applied research को हम एक और नाम से जानते हैं, इसको कहते हैं एक्शन रिसर्च, ठीक है। कहीं कहीं पे लिखा होगा कि applied research के अंदर एक्शन रिसर्च आता है, पर आप यह भी समझ सकते हैं कि applied research को ही एक्शन रिसर्च कहते हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा। तो जैसे एक एग्जांपल के तौर पे समझते हैं, जैसे मैंने एग्जांपल दिया मार्केट रिसर्च, तो आपको मार्केट में कोई रिसर्च करनी है कि ये प्रोडक्ट कैसे चल रहा है, इसके क्या फीडबैक है, इसका क्या परफॉर्मेंस है, तो उसके लिए आप मार्केट में रिसर्च करेंगे। तो जैसे एक और एग्जांपल के तौर पे हम देखते हैं, मान लीजिए किसी कंपनी में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं, पर उसकी जो कंपनी की ग्रोथ है वो काफ़ी धीमी चल रही है। तो हम क्या करेंगे, कंपनी की एक कमेटी होगी, वो एक एक्शन रिसर्च करेगी कि वो पता लगाएगी कि प्रॉब्लम है क्या जो कंपनी ग्रोथ नहीं कर रही है, तो उसको इमीडिएट सॉल्व करेगी। तो इमीडिएट सॉल्व इसलिए करेगी क्योंकि कंपनी में अगर धीरे धीरे सॉल्व होगा, अगर वो काफ़ी लंबी प्रोसेस चलेगी तो कंपनी तब तक घाटे में चली जाएगी या डूब जाएगी। तो इसलिए उसको इमीडिएट रिसर्च करते हैं, यानी applied research करते हैं ताकि हम इजी वे में जल्दी से जल्दी सॉल्यूशन पे पहुँच सकें। अगली है कोरिलेशनल रिसर्च। तो यहाँ पे कोरिलेशनल रिसर्च का मतलब क्या है, यहाँ पर रिलेशन की बात हो रही है। तो रिलेशन की बात क्या है, इसमें देखिए लिखा है it refers to the systematic investigation of relationship among two variables. तो यहाँ पे बोला गया कि ये दो वेरिएबल्स के बीच में एक रिलेशनशिप को बताता है। ये दो सिचुएशन को बताएगा कि उनके बीच में क्या संबंध है। जैसे कि एग्जांपल में लिखा है चॉकलेट कैन रिड्यूस स्ट्रेस, तो यहाँ पे बताया गया है कि चॉकलेट स्ट्रेस को कम करता है। तो यहाँ पे दोनों में एक रिलेशन बताया गया है कि चॉकलेट और स्ट्रेस का क्या संबंध है कि वो रिड्यूस करता है स्ट्रेस को। अगर हम दूसरा एग्जाम्पल तौर पे लें तो जैसे impact of technology in library automation, तो यहाँ पे बोला गया कि लाइब्रेरी में टेक्नोलॉजी आने का, जो नई टेक्नोलॉजी आई है उसका लाइब्रेरी ऑटोमेशन पे क्या फ़र्क पड़ा है। तो यहाँ पे दो चीज़ों के बीच में रिलेशन बताता है, तो वो होती है कोरिलेशनल रिसर्च। आगे बढ़ते हैं, आगे है descriptive research. तो descriptive research में क्या होता है कि हम किसी चीज़ को डिस्क्राइब करते हैं, जो प्रॉब्लम होती है, सिचुएशन होती है, तो उसको हम डिस्क्राइब करते हैं कि वो कैसे हुई है, कहाँ हुई है, कब हुई है, क्यों हुई है। ये जो फाइंडिंग्स होती हैं उनको हम डिस्क्राइब करते हैं। जैसे कि ह्यूमन बिहेवियर, तो जब हम ह्यूमन बिहेवियर को लेते हैं, जैसे हमें पता करना है कि लाइब्रेरी में जो ह्यूमंस आते हैं, जो आते हैं, उसके यूजर्स आते हैं, उनका क्या बिहेवियर है, तो उसको हम देखने के लिए सर्वे करेंगे। तो उसके थ्रू हम descriptive research करते हैं। मतलब descriptive research के थ्रू हम ये जानते हैं कि ह्यूमन बिहेवियर कैसा है। तो ये एक एग्जाम्पल के तौर पे ले रहे हैं। तो descriptive research का मतलब है हम डिस्क्राइब करते हैं प्रॉब्लम को, उसके सॉल्यूशन को हम डिस्क्राइब करते हैं।
आगे बढ़ते हैं, अगला है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च का मतलब क्या होता है? यहाँ पे होता है कि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च एक साइंटिफिक रिसर्च है, यहाँ पे हाइपोथेसिस भी इंक्लूड होती है, वेरिएबल्स भी इंक्लूड होते हैं। तो यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल रिसर्च की बात करें तो जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं कोई नई ड्रग या वैक्सीन का निर्माण, जैसे कि कोरोना वैक्सीन का भी निर्माण हुआ है, तो उस पर एक्सपेरिमेंट हुआ पहले, उसके बाद उस पर हाइपोथेसिस बनाई गई, उसके बाद वेरिएबल्स बनाए गए, उसके बाद उस पर रिसर्च हुई, देन वैक्सीन का निर्माण हुआ है। तो यहाँ पे एक चीज़ और नोटिस कर लीजिएगा कि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में दो ग्रुप होते हैं, एक होता है एक होता है कंट्रोल ग्रुप, एक होता है एक्सपेरिमेंटल ग्रुप। तो यहाँ पे दोनों ग्रुप रखे जाते हैं, तब वो रिसर्च करते हैं। तो इनके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा कि कंट्रोल ग्रुप और एक्सपेरिमेंटल ग्रुप क्या होते हैं। तो आगे चलते हैं। अगला है एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। तो यहाँ पे एक्सप्लोरेटरी रिसर्च का मतलब है कि यहाँ पे चीज़ों को एक्सप्लोर किया जाता है। जैसे कोई फील्ड वर्क होता है, जब कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च किया जाता है, जैसे कंपनी कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है तो उसके बारे में कस्टमर रिव्यू होते हैं या कस्टमर से पूछा जाता है, फील्ड वर्क होता है कि कस्टमर से सर्वे किया जाता है कि कैसा प्रोडक्ट है, आपने कभी यूज किया है, उसके बारे में हाइपोथेसिस बनाई जाती है। तो उसके लिए उसको एक्सप्लोर किया जाता है। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा डिस्क्रिप्टिव और एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में, क्योंकि अगर कोई एक्सप्लोरेटरी रिसर्च है तो वो डिस्क्रिप्टिव भी हो सकती है। तो यहाँ पे केवल समझने के लिए अलग-अलग बनाई गई हैं यहाँ पे, पर एक रिसर्च में दो तीन रिसर्च सम्मिलित हो सकती हैं। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के थोड़ा समझ गए होंगे आप कि एक्सप्लोरेटरी रिसर्च क्या होती है। जैसे कि हम न्यू प्रोडक्ट कोई लॉन्च करते हैं तो उसके बारे में हम कस्टमर से सर्वे करते हैं या यूजर से सर्वे करते हैं कि उनको कैसा लगा प्रोडक्ट या कैसे वो यूज कर चुके हैं उस प्रोडक्ट को, तो उनको क्या दिक्कतें आ रही हैं, उनको क्या नया चाहिए उस प्रोडक्ट में, तो उसके लिए वो सर्वे करते हैं। तो ये एक्सप्लोरेटरी रिसर्च होती है। आगे बढ़ते हैं, अगला है एक्सप्लेनेटरी रिसर्च। तो एक्सप्लेनेटरी रिसर्च क्या होता है? एक्सप्लेनेटरी रिसर्च होती है कि वो कॉज एंड इफेक्ट को प्रूव करती है। तो ये नोट कर लीजिएगा कि explanatory research cause and effect को दर्शाती है, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि हाउ एंड वाई, तो यहाँ पे पूछा है क्यों और कैसे। तो इस रिसर्च में बताया जाता है कि जब दो वेरिएबल्स के बीच में रिलेशन होता है या उससे ज़्यादा वेरिएबल्स के बीच में रिलेशन होता है तो उसको हम कैसे दर्शाते हैं, यानी उसके कॉज और इफेक्ट को कैसे हम बता सकते हैं। तो इस रिसर्च में ये होता है। इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे कि सूर्य ग्रहण, यहाँ पे एग्जाम्पल है।
तो सूर्य ग्रहण कैसे पड़ता है, उसका क्या प्रभाव पड़ता है, तो ये है। तो यहाँ पे हम देखते हैं जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है और उसकी छाया पृथ्वी पे पड़ती है तो सूर्य ग्रहण होता है। तो यहाँ पे चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है तो ये कॉज है, और फिर सूर्य ग्रहण पड़ता है उसकी वजह से तो ये इफेक्ट है। तो यहाँ पे कॉज एंड इफेक्ट दोनों प्रूव हो गए। तो यहाँ पे हम एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में कॉज एंड इफेक्ट को प्रूव करते हैं, इसको हम डायग्नोस्टिक रिसर्च भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला है qualitative research. तो qualitative research में ये होता है कि ये क्वालिटी को बताता है। किसी, आप जैसे एक एग्जांपल के तौर पे ले लेते हैं, जब आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो आपसे एक फीडबैक लिया जाता है। तो फीडबैक में कभी-कभी आपको पूछा जाएगा कि क्या आपको ये प्रोडक्ट पसंद आया, हाँ या नहीं में ही जवाब देना है। क्या आप हमारी सर्विस से सेटिस्फाइड हैं, हाँ या नहीं में आपको जवाब देना है। तो उस आधार पे वो क्वालिटी लेते हैं और साथ में आपसे लिख देते हैं टेल समथिंग, यानी आप कुछ बता सकते हैं कि आप उसमें क्या जोड़ना चाहते हैं या अपनी तरफ से उसमें क्या बत-, नया चीज़ बताना चाहते हैं। तो उसके लिए आपको एक जगह दी जाती है कि आप अपने वर्ड्स में उसको बता सकें। तो वहाँ पे उसके qualitative research कहते हैं। क्यों क्वालिटेटिव? वो डाटा इकट्ठा करते हैं ताकि वो क्वालिटी उसकी बढ़ा सकें, उनको अपने प्रोडक्ट के बारे में क्वालिटी का पता चलता रहे, तो उसको हम qualitative research करते हैं। तो यहाँ पे जो डाटा होता है वो टेक्स्ट के फॉर्म में भी होता है, पिक्चर्स के फॉर्म में भी होता है, नंबर्स के भी फॉर्म में होता है। तो यहाँ पे जैसे सेकंड लाइन में लिखा है the research designed for to record behaviour, तो यहाँ पे बिहेवियर को रिकॉर्ड किया जाता है, how people feel and think about the particular subject. ठीक है, तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा कि qualitative research क्या होता है। उसको हम मैथमेटिकली प्रूव नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप किसी के बिहेवियर को मैथमेटिकली आप कभी भी कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो ये qualitative research होती है जहाँ पे क्वालिटी की बात होती है। अगला है quantitative research. तो quantitative research से भी पता चल रहा होगा यहाँ पे क्वांटिटी की बात हो रही है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये ऐसे मेजरमेंट पे बेस्ड होती है जहाँ पे नंबर्स का महत्व होता है। इसको हम मैथमेटिकली सॉल्व कर सकते हैं या स्टैटिस्टिकल टूल्स के द्वारा इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आपने सुना होगा, जब आप स्विगी, आपने ज़्यादातर सुना होगा, स्विगी से हम ऑनलाइन खाना ऑर्डर करते हैं, तो फूड डिलीवरी ऐप है। जब आप फूड डिलीवरी ऐप कर यूज़ करते हैं, आप खाना मंगाते हैं, तो ऑर्डर देने के बाद जो डिलीवरी बॉय होता है वो आपसे कहता है कि रेटिंग कर दीजिएगा। तो उस रेटिंग का मतलब है कि आप फाइव स्टार होते हैं, उसमें से आपको उसको स्टार देते हैं। तो वहाँ पे ये एक डाटा कलेक्शन की एक टेक्निक है। तो वहाँ पे क्वालिटेटिव सॉरी quantitative research हो रही है। तो यहाँ पे पता किया जा रहा है कि किस डिलीवरी बॉय को कितने स्टार मिलना है। तो फोर स्टार का मतलब होता है अच्छा, फाइव स्टार का मतलब होता है बहुत अच्छा। आप जैसे जैसे कम स्टार में आएंगे वैसे होता है कि ख़राब से ख़राब में जाने लगता है।
तो मगर यहाँ पे quantitative research है, तो आप यहाँ उसको अगर तीन स्टार देते हैं तो उससे आप ये क्लियर नहीं कर सकते हैं कि उसके बिहेवियर में क्या चेंज है, उससे आप उसके बिहेवियर का पता नहीं लगा सकते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ क्वांटिटी की बात हो रही है कि आप उसको तीन स्टार दे रहे हैं, आपको उसकी सर्विस पसंद आई, आपने उसको चार स्टार दे दिए, पर आप उसको ये नहीं बता सकते हैं कि उसको क्या इम्प्रूव करना है या आपको उसमें क्या अच्छा लगा। तो उसके लिए हम quantitative research करते हैं, जब हम केवल मैथमेटिकली हमारे पास डाटा जो होता है वो सिर्फ नंबर्स के फॉर्म में होता है। तो इससे आप इजी समझ गए होंगे कि जब नंबर्स के फॉर्म में डाटा होता है तो वो quantitative research होती है। तो हम कुछ और तरह की रिसर्च भी देख लेते हैं। यहाँ पे इंडक्टिव रिसर्च, तो इंडक्टिव रिसर्च का तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चन काफ़ी बनता है। तो इंडक्टिव रिसर्च का मतलब है पर्टिकुलर टू जनरल, यानी यहाँ पे एक थ्योरी को डेवलप किया जाता है, यानी डेवलपिंग द थ्योरी. तो यहाँ पे एक थ्योरी को डेवलप किया जाता है किसी पर्टिकुलर से जनरल की ओर, मतलब कि आप किसी खास इंस्टेंट को, जो इंस्टेंस हुआ है कोई खास, उसके थ्रू आप एक थ्योरी डेवलप करते हैं जो आप जनरल यूज कर सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल के तौर पे मैंने अभी लिया था न्यूटन का ग्रेविटी का जो लॉ था, तो यहाँ पे जब न्यूटन के ऊपर सेब गिरा था तब तक ग्रेविटी डिस्कवर नहीं हुई थी, लेकिन जब सेब गिरा था तो उन्होंने एक जनरल थ्योरी बनाई कि जो चीज़ ऊपर जाती है वो चीज़ नीचे भी आती है। तो उन्होंने एक जनरल थ्योरी बनाई जो हर जगह काम आती है। तो उन्होंने पहले पर्टिकुलर एक सेब गिरा था, फिर उन्होंने और एक्सपेरिमेंट किया होगा, पहले कुछ ऊपर दूसरी चीज़ें फेंक के देखी होंगी, वो भी नीचे आई होंगी, तो उसके बाद उन्होंने एक जनरल थ्योरी बना दी। तो यहाँ पे इंडक्टिव रिसर्च का मतलब होता है कि पर्टिकुलर एक इंस्टेंस से आप एक जनरल थ्योरी बना दीजिए, यानी एक थ्योरी का निर्माण, ये होता है इंडक्टिव रिसर्च। देन अगली है डिडक्टिव रिसर्च। तो डिडक्टिव रिसर्च में क्या होता है, जनरल टू पर्टिकुलर, यानी इंडक्टिव रिसर्च का एकदम उल्टा। तो यहाँ पे डिडक्टिव रिसर्च में होता है जनरल टू पर्टिकुलर, यानी यहाँ पे जो थ्योरी बनी है उसको हम टेस्ट करते हैं, जो थ्योरी बन चुकी है पहले उसको हम टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो टेस्ट करने के बाद क्या होता है कि हम क्लियर कर सकते हैं कि वो थ्योरी सही है या नहीं। तो यहाँ पे जैसे एक एग्जांपल के तौर पे लेते हैं कि एक जनरल थ्योरी है जो सब लोग मानते हैं कि काढ़ा पीने से जो हम वायरल इन्फेक्शन होता है वो सही हो जाता है। तो यहाँ पे एक जनरल थ्योरी है कि काढ़ा पीने से वायरल इन्फेक्शन सही हो जाता है। तो हमें जुकाम हुआ, हमने काढ़ा पी लिया, सही हो गया। हमें जैसे यहाँ पे आप एक चीज़ देखिएगा, ये एक जनरल थ्योरी है और उसके बाद हम उसको पर्टिकुलर ले जा रहे हैं। तो आपकी जनरल थ्योरी है कि काढ़ा पीने से जुकाम और सारे वायरल इन्फेक्शन ख़त्म होते हैं, तो हमने जुकाम में काढ़ा पिया, ठीक है।
हमने जुकाम में काढ़ा पिया, उसके बाद हमने जब सर्दी लग गई तब काढ़ा पिया, फिर जब हमें खांसी आई तब काढ़ा पिया, हमें बुखार हुआ हमने तब काढ़ा पिया। तो हमने सारे इंस्टेंस देखे कि बहुत सारे इंस्टेंट में काढ़ा काम आ रहा है। तो हमने एक थ्योरी डेवलप कर ली नई कि अगर जुकाम और बुखार और सर्दी में काढ़ा काम आ रहा है, खांसी में काढ़ा काम आ रहा है, तो कोरोना में भी काढ़ा काम आ जाएगा, यानी कोरोना में भी काढ़ा को पीने से हमें राहत मिल सकती है। तो हमने उस थ्योरी को टेस्ट किया है कि हमने उस थ्योरी को टेस्ट कर लिया कि काढ़ा पीने से हमें कोरोना भी नहीं होगा। तो यहाँ पे एक जनरल थ्योरी थी कि काढ़ा पीने से वायरल इन्फेक्शन नहीं होता, तो हमको हमने उससे जोड़ के कोरोना को भी ऐड कर दिया। ये एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ, इससे आप समझ सकते हैं कि जनरल से पर्टिकुलर का मतलब क्या हुआ। कि जनरल थ्योरी थी कि काढ़ा पीने से आपको कोई भी वायरल इन्फेक्शन नहीं होगा, तो आपने उसको जोड़ दिया कि हमें जुकाम में भी काढ़ा पी लिया, हमने सर्दी में भी काढ़ा पी लिया, हमने खांसी में भी काढ़ा पी लिया, तो हमारा सही हो गया, तो हम कोरोना में भी काढ़ा पी लेंगे क्योंकि उसके सिम्टम्स सर्दी जुकाम जैसे ही हैं, तो हमने कोरोना में भी काढ़ा पी लिया तो हमारा सही हो जाएगा। तो यहाँ पे आपकी जो एक थ्योरी थी कि काढ़ा पीने से वायरल इन्फेक्शन सही हो जाता है, ये आपकी टेस्ट हो गई। अगली है हिस्टोरिकल रिसर्च। तो हिस्टोरिकल रिसर्च तो एक चीज़ होती है कि जो सम पास्ट इवेंट्स हो गए हैं, जो पहले के इवेंट्स हो चुके हैं, उनको हम चेक कर सकते हैं ताकि उनको हम और इजी तरीके से और ज़्यादा उनके बारे में जान सकें, ताकि उसको नॉलेज में ऐड किया जा सके। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में आपके लिए रिसर्च डिज़ाइन लेके आऊँगा, हाइपोथेसिस क्या होती है इसके बारे में बताऊँगा। तो आज के लिए थैंक यू. और आप अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप लाइक करिए, उसको शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। और आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram से प्राप्त कर सकते हैं। आईडी है at the rate vblogslibrary. आपको लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी Telegram चैनल तक पहुँच सकते हैं। And thank you.